हेलो फ्रेंड्स, आज मैं एकदम इजी नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ। इससे इजी नाश्ता हो नहीं सकता है और खाने में तो बोलना ही नहीं है, इतना ज़्यादा टेस्टी। आप इसे ग्रीन चटनी, अचार, चाय किसी के साथ भी खा सकते हो, यहाँ तक कि आप इसे प्लेन भी खा सकते हो, इतना चटपटा लगता है ये खाने में। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो आज हम इस नाश्ते को बनाएंगे पोहा से। तो पोहा को बहुत जगह चूड़ा भी कहते हैं, पता नहीं और क्या कहते हैं, मैं तो दो नाम जानती हूँ, पोहा और चूड़ा। तो एक कप पोहा ले लेना है, मीडियम साइज़ का कप है, बहुत ज़्यादा बड़े साइज़ का कप नहीं है। तो आप क्या करेंगे, इसी में डाल देंगे, जितना आप क्वांटिटी में पोहा डालेंगे ना उतना ही आपको सूजी भी लेना है, दोनों की क्वांटिटी बराबर रहेगी। हो सके तो थोड़ा सा आप सूजी को बढ़ा सकते हैं। अब दोनों को क्या करना है, अच्छी तरह से धो लेना है। तो देखिए धोएंगे ना तो सूजी भी नीचे बैठ जाएगा, तो आसानी से ऊपर का जो ये गंदा पानी है उसको आप निकाल दें। तो अब ये धुल गया है अच्छी तरह से, पूरा नीट एंड क्लीन हो गया है, पूरा साफ़ हो गया है। तो अब इसमें क्या करना है, थोड़ा सा पानी और डालेंगे कि अच्छी तरह से पोहा भी फूल जाए और सूजी भी। पानी आप अपने अंदाज से डालें, जैसे ऊपर तक थोड़ा सा आना चाहिए पानी, देख सकते हैं आप थोड़ा सा ऊपर है। तो देखिए हमने 10 मिनट के लिए छोड़ा था, 10 मिनट में अच्छे से पानी पूरा सोख कर लिया है, पोहा और सूजी दोनों। और दोनों क्या है, दोनों पानी सोखता है, इसलिए पानी ज़्यादा डालना पड़ता है। तो अब क्या करना है, अब इसे पीस लेना है। तो पीसने के लिए एक मिक्सी का जार लेंगे और जार में दोनों को डाल देंगे। पीसने से क्या होता है कि स्मूथ बैटर बन जाता है, इसीलिए पीस रहे हैं। अब आप बोलोगे कि कभी मेरे पास मिक्सी नहीं है या किसी कारण से जार ख़राब है या कुछ भी, तो आप क्या करें, विस्क ले और विस्क से अच्छी तरह से मिक्स, मिक्स कर दें, या फिर ग्लास से हल्का हल्का मैश कर सकते हैं, वैसे में भी आसानी से बन जाएगा। बहुत दानेदार रहे, थोड़ा बहुत दानेदार रहेगा। तो अब इसमें क्या करना है, साथ में दही डाल देंगे। दही से हल्का सा खटास आता है ना, तो अच्छा टेस्ट आता है। तो बहुतों को दही नहीं पसंद है तो आप नींबू का जूस भी डाल सकते हैं कि हल्का सा खट्टापन लगे। तो थोड़ा सा पानी साथ में डालेंगे और पीस लेंगे, क्योंकि पूरा सोख कर लिया है पानी तो अच्छी तरह से पीसेगा नहीं। तो देखिए पूरे अच्छे से पीस चुका है, एकदम स्मूथ बैटर बन के रेडी हो जाता है। इस तरह से बनाएंगे तो पता ही नहीं चलेगा कि इसमें सूजी का बैटर है कि पोहा का है, एकदम आटा की तरह दिखेगा। दिख रहा है ना आटा की तरह। तो अब इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो मैं आपको चम्मच से उठा के दिखाती हूँ कि घोल किस तरह से एकदम गाढ़ा है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है। पतला रखेंगे ना तो अच्छा से नहीं बनेगा ये नाश्ता। तो अब क्या करना है, अब इसमें कुछ मसाला ऐड करेंगे। तो मसाला में क्या डालना है, तो सबसे पहले नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ में थोड़ा सा कुटी हुई लाल मिर्च है, ये चिली फ्लेक्स नहीं, बड़ी वाली मिर्ची होती है ना, उसी को मैं काट के डाल दी हूँ। और एक चौथाई चम्मच अजवाइन और मंगरेला जिसको काला जीरा कहते हैं, और साथ में एक कटी हुई प्याज डालेंगे। प्याज और धनिया पत्ती। प्याज डालना ना पूरी तरह ऑप्शनल है, यदि हैं, आप प्याज नहीं खाते हैं ना तो आप इसमें कोई सब्ज़ी काट के भी डाल सकते हैं या प्लेन बना सकते हैं। लेकिन प्लेन से ज़्यादा अच्छा लगता है ना कि जैसे फूल गोभी डाल दिए, थोड़ा सा एक टुकड़ा आलू ग्रेट करके डाल दिए तो उससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। शिमला, गाजर ये सब भी डाल सकते हैं। तो देखिए पूरे अच्छे से घोल बन के रेडी हो गया है। अच्छे से इस तरह से मिक्स कर देंगे। तो अब इसे बना लेते हैं। तो आप बनाएंगे कैसे? अब इसे हम तवे पे बनाएंगे। तो तवे पे बनाएंगे, आप एक पीस भी बड़े साइज़ का बना सकते हैं या छोटे साइज़ का भी बना सकते हैं, लेकिन आज मैं एकदम छोटे छोटे साइज़ का बना रही हूँ, इतने बड़े साइज़ का। बस छोटा सा चम्मच लें और चम्मच इस तरह से घोल को डालते जाएं, वो अपने आप सेप लेगा। तो आप बोलोगे कि बड़े साइज़ का क्यों नहीं बनाएंगे, बड़े साइज़ में सिरदर्दी कम है, एक पीस बना दो हो गया। तो नहीं, ऐसा नहीं है। बच्चों को आप खिलाएंगे ना तो इस तरह से तो अच्छा लोग बच्चे पसंद करेंगे, शौक से खाएंगे। जो एक पीस दो पीस खाएंगे ना वो सीधे पाँच पीस छः पीस खाएंगे और बात तो बराबर पड़ता है। अब बड़ा एक पीस खा लेगा और ऐसे पाँच छः पीस खा लेगा छोटे छोटे साइज़ का, तो हो सकता है यही ज़्यादा खा ले। तो अब इसमें थोड़ा थोड़ा तेल डाल देंगे, बहुत ज़्यादा तेल नहीं लगता है और एकदम सॉफ्ट बनता है ये। तो अब एक साइड सीख चुका है तो अब इस तरह से पलट लें। पलट के दूसरे साइड भी सेम ऐसे ही ना सेक लेना है। तो देखिए हमने सारे को पलट लिया है लगभग लगभग। तो अब अच्छे से गोल्डन हो जाएगा तब तक सेक लेंगे। तो दोनों साइड अच्छे से गोल्डन कलर का हो गया है तो अब इसे निकाल लेते हैं और बाकी का भी बचा हुआ ना सेम ऐसे ही सेक लेंगे। तो चटपटा सा नाश्ता बन के रेडी हो गया है। आप इसे मॉर्निंग के ब्रेकफास्ट में आसानी से खा सकते हैं, बना भी सकते हैं, इवनिंग snacks में भी बना सकते हैं। और यदि आपके घर में छोटे बच्चे हैं ना तब तो आप ज़रूर से इसे बनाएं, क्योंकि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहता है, मुंह में जाते ही घुल जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।